कुछ कॉस्तौ एक एक एलिगेशन जो टीम इडिया के उपर बार बार लगता है वह है fixi का mix it is. और घराइक पा सिंग ते जाथ रह यह Blo главное है वह लगाता है पाकिस्तानी पाकिस्तानीś तो भाई शोय बक्तर चुके एक बड़ा नाम है पाकिस्तान का उसने एक वीडियो के अंदर अपना बोला है कि टीम इंडिया फिक्सिंग कर दिया यह पूरा मसला एशक अब 2003 शुरू हो चुका है भारतिया टीम शांदर तरीकी से फानल के अंदर पहुंच चुक है भारतिया पाकिस्तान को 228 रनों से हराया उसके बाद जो अगला मुकाबला था शुरलंका वाला भाई वो ख्लोस गया था मुकाबला या था पहले बाल्ले बाजी करते वह बारतिया टीम एकदम लड़ खड़ा गई थी और कहीं ने गई यह बारतिया टीम जिसने शुरलंका ये पाक जल्दी आउट हुए शानकेशन जल्दी आउट हुए नतीजा ये था कि भारतिया टीम ओल आउट हो गई बिना अपने पचास ओवर पूरे खेले अब श्रलंकान टीम की बनले बाजी आई श्रलंकान टीम लगातर अपने विकट स्कोर रहे थी लेकिन बीच में पार्टनर लेकिन जिस तरीके से भारतिया टीम को मोमेंटम टूटा था बीच में और इसके बाद भारतिया टीम जान बूच कर मुकाबला हार रही है जान बूच कर हारना चाहती है ताकि पाकिस्तान की टीम टूर्णमेंट से भार हो जाए एश्यकप 2023 से भार हो जाए पाकिस्तान की इसलिए ये team India का ये मुकाबला fix है team India fixing करती है ते बीच भाई शोयबक्तर ने क्या कुछ का आये जा रहे है तो भाई शोयबक्तर ने अपने YouTube चैनले के अंदर बागचीत करते हुए कहा इस पूरे मुद्दे के ओपर क्या का शोयबक्तर ने का मुझे नहीं पता कि तुम लोग क्या कर रहे हो मुझे ये कहते हुए memes और message आ रहे है कि इंडिया ने match fix किया है वे पाकिसान को भार करने के लिए जान पूच कर हार रहे हैं क्या तुम ठीक हो वे अच्छी गिंदबाजी कर रहे हैं वे ललागे और असलंका ने अच्छी गिंदबाजी की आपने देखा वो 20 साल का बच्चा उसने रन भी बनाएं मुझे इंडिया और बाकि देशों को फोन कॉल आ रहे हैं कि वो जान पूच कर हार रहे थे तो भाई ऐसा कहना है शोववक्तर का यानि कि यह जो मीम्स हैं यह कहीं न कहीं उनके पास लगातार पहुंच रहे थे और शोववक्तर न को समझा रहे थे लेकिन फिक्सिंग का थोड़ा सा आरोप लगाना थोड़ा सा ज्यादा हो जाता है किसी भी देश के उपर इतनी जल्दीन को जज़ करना कि यह काफी ज्यादा जल्दबाजी हो जाती है और पाकिस्तानी फैन जो कि वैसे ही एमोशनली हाय होते है और मुकाबला जीतना चाह लेकिन टीम इंडिया वो मुकाबला हार गए तो एक बार फिर से यही सब चीज़े होने वाली तया थी लेकिन टीम इंडिया मुकाबला जीती एशिया कब 2023 के अंदर ग्रांड तरीके से एंडिया फिलाल जीतना